हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद। कक्षा 12 गणित के अंतर्गत हम लोग अध्याय 7 को पढ़ रहे थे, चैप्टर नंबर 7 Integration के बारे में जान रहे थे, जिसके अंतर्गत मैं आपको Exercise 7.1, 7.2, 7.3, 7.5, 4, 1, 2, 3, 4 जो एक्सरसाइज है आपकी 7.1, 2, 7 पॉइंट करा चुका हूं सारी, और इसको आप प्लेलिस्ट में आसानी से चेक कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। वहां पर आपका पूरा कोर्स कंप्लीटली डला हुआ है, वहां पर आप जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत जैसे हम सीरीज को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, Exercise 7.5 का Part~1 देखने वाले हैं, जिसके अंतर्गत आपको पता है कि Part~1 के अंतर्गत मैं आपको कॉन्सेप्ट और जो एग्जाम्पल होते हैं वो सारे करा देता हूँ, Part~2 के अंतर्गत उस कंप्लीट एक्सरसाइज करा देता हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए। फिर आगे आप बढ़िए, बढ़िया तरीके से आप पढ़ाई करो, एंजॉय करते हुए करते जाइए आगे। साथ ही वीडियो अगर आपको अच्छा लग जाए तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। आप कहेंगे सर वीडियो कहाँ हम शेयर करें, हमारे पास कोई साधन नहीं है, तो आप फेसबुक पर शेयर कर सकते हो, आप इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो, आप व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हो, आप व्हाट्सएप पर स्टोरी लगा सकते हो। तो बहुत सारी चीजें की जा सकती हैं अगर आप वास्तव में वीडियो को शेयर करना चाहते हैं और चैनल को और साथ ही मुझे थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना चाहते हैं, वहां से आप हर एक चीज कर सकते हैं। साथ ही बेहतरीन, आपको और ज्यादा अगर कुछ नहीं कर सकते तो बेहतरीन वाले आप कमेंट्स कर दीजिए। आप इतने सारे लोग देखने वाले होते हैं, बस कुछ नहीं कीजिए कि वीडियो के आप उसमें कमेंट्स बॉक्स में अच्छे अच्छे कमेंट्स कर दीजिए, मेरे लिए काफी रहेगा। साथ ही अगर आपको और थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी है और चाहते हैं कि आपका कोर्स अच्छे से और आपको मैं पर्सनल तौर पे आपको मैथ के बारे में बता सकूं, समझा सकूं, तो उसके लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर में हमारी एप्लीकेशन मिल जाएगी XPclasses के नाम से, या फिर आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के, वहां से भी आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐप को, ऐप के अंतर्गत आपको बहुत ही कम फीस में math, Hindi grammar, English grammar, English course, इन सब का आपको बढ़िया तरीके से एक पेड कोर्स मिल जाएगा और फीस बहुत ही कम है, जिसके अंतर्गत आपको एक WhatsApp group, dedicated WhatsApp group भी प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही आपको पीडीएफ नोट सॉल्यूशन और ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं बहुत ही कम फीस के अंतर्गत। उस पेड कोर्स में बहुत ही कम फीस है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्यादा टाइम ना लेते हुए Exercise 7.5 के Part~1 की तरफ बढ़ते हैं। आगे बात करते हैं और आपको Exercise 7.5 का कॉन्सेप्ट और एग्जाम्पल को देखना है। यहाँ पर देखिए कॉन्सेप्ट है आपका आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, यानी कि Integration बाय पार्शियल फ्रैक्शन, ठीक है।
तो इसमें क्या है कि आंशिक भिन्नों का पहले हल देखना है आपको कि आंशिक भिन्नों का जो हल होता है, सॉल्यूशन होता है, वो किस प्रकार से होता है। तो सॉल्यूशन ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन, मैं चाहता हूं कि आप मुझे बताएं क्या आप आंशिक भिन्नों के पार्शियल फ्रैक्शन जो है उसके हल पर एक डेडिकेटेड वीडियो अगर आप चाहते हैं कि आंशिक भिन्नों को किस किस तरीके से हल किया जाता है, उसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो आप अगर कहेंगे तो मैं बना दूंगा, ठीक है, और उसको जल्दी से जल्दी पोस्ट कर दूंगा कि आंशिक भिन्नों को अगर आप हल करते हैं तो किस तरीके से अलग-अलग भिन्नों को, क्योंकि क्या था कि पुरानी जो किताबें चलती थी पहले के सिलेबस में आपका आंशिक भिन्न एक चैप्टर हो जा हुआ करता था बीजगणित के अंतर्गत। बीजगणित की एक अलग से किताब चलती थी, छह किताबें चलती थी। आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं कि स्टार्टिंग में छह किताबें चलती थी, उसमें एक बीजगणित की अलग से किताब होती थी और उस बीजगणित की किताब में आंशिक भिन्न का एक अलग से डेडिकेटेड चैप्टर हुआ करता था। तो उस चैप्टर से आपको फिर आगे दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन अभी पूरा आंशिक भिन्नों का ये चैप्टर हटा दिया गया है। तो अगर आप चाहेंगे, अगर आप कहेंगे तो आंशिक भिन्नों पर डेडिकेटेड मैं एक वीडियो बना दूंगा अलग से, लेकिन आपको कमेंट्स करना होगा और क्यों चाहते हैं आंशिक भिन्न। अगर आप आंशिक भिन्नों का एक वीडियो चाहते भी हैं तो क्यों चाहते हैं ये मुझे जरूर बताइएगा बेहतरीन तरीके से कमेंट्स करके, तो मैं फिर बनाने की सोचूंगा इस बारे में, ठीक है ना। तो यहां पर आप देखिए, यहां पर मैंने ले लिया परिमेय फलन का रूप form, form of rational fraction ले लिया और आंशिक भिन्न का रूप ले लिया फॉर्म ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन ले लिया, किस रूप में कन्वर्ट होगा। तो आपको अगर सवाल इस तरीके से दिया p x plus q upon x minus a and x minus b where a and a and b not equal to a, a not equal to b है, तो आप इसको इस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे कि a upon x minus a plus b upon x minus b, ठीक है। फिर यहां से आप कन्वर्ट करने के बाद उसको हल करके एबीसी का मान निकालेंगे। अब इसको कैसे हल करना है वो हम आगे देखेंगे। और मैंने आपसे कहा जैसे कि अगर आप डेडिकेटेड एक अलग से वीडियो चाहते हैं तो कमेंट्स कर देना मुझे, ठीक है। अगर भिन्न इस रूप में है p x plus q upon x minus a का होल स्क्वायर, तो आप लिखेंगे a upon x minus a plus b upon x minus a का होल स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा यहां पर होल स्क्वायर है तो पहले आपने x माइनस ए लिया, फिर आपने x माइनस ए का होल स्क्वायर लिया, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं आपको इसमें बता रहा हूं ध्यानपूर्वक देखते जाइएगा। अगर दिया है p x square plus q x plus r upon x minus a x minus b x minus c, तो आप कन्वर्ट कर रहे हैं a upon x minus a plus b upon x minus b plus c upon x minus c में, ठीक है। देन अगर दिया है p x square plus q x plus r upon x minus a का whole square and x minus b, तो यहां पर गौर कीजिए यहां पर होल स्क्वायर दिया, तो होल स्क्वायर को कैसे कन्वर्ट करना है, एक बार आपको सिंगल लेना है, फिर आपको एक बार स्क्वायर के फॉर्म में लेना है, ठीक है। तो a upon x minus a plus b upon x minus a का whole square plus c upon x minus b. Then यहां पर p x square plus q x upon r upon में x minus a and x square plus b x plus c a. देखो अभी अब तक आपने गौर किया होगा, यहां पर अगर होल स्क्वायर होता था, यहां पर होल स्क्वायर है, ठीक है, यहां पर भी होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर में क्या करते थे कि पहले सिंगल लेते थे फिर होल स्क्वायर लेते थे, है ना।
यही चीज मैंने आपको बताई कि पहले आप सिंगल लेते हैं, फिर आप यहां पर होल स्क्वायर ले रहे हैं। लेकिन अगर x का स्क्वायर है, ध्यान दीजिएगा, अगर x का स्क्वायर है उस केस में आप बनाएंगे bx प्लस सी। क्या बनाएंगे? bx प्लस सी। तो यहां पर गौर करें, x square plus b x plus c दिया था, यानी x का स्क्वायर दिया था। और यहां पर ध्यान देना, ये x square plus b x plus c का कोई गुणनखंड नहीं हो रहा है, ठीक है, आप फर्दर इसको और नहीं तोड़ पा रहे हो, गुणनखंड नहीं हो रहा। तो इसको आप किस प्रकार से कन्वर्ट कर रहे हैं, a upon x minus a plus b x plus c upon x square plus b x plus c, इस रूप से, जहां ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं जिनको उचित विधि से ज्ञात करते हैं। मतलब किस प्रकार से आपको हल करना है, तुलना करके, कंपेयरिंग करके, और कौन सा आपको मेथड लगाना है, मैं साथ में एक ट्रिक भी बता दूंगा। तो ये सारी चीजें हम एग्जाम्पल में देखने वाले हैं, इसको हल करते हुए समझने वाले हैं, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं, उदाहरण देखते हैं। उदाहरण नंबर 11, सवाल दिया आपको integration of d x upon x plus one and x plus two का मान ज्ञात कीजिए। तो ये उदाहरण नंबर 11 समझ लीजिए, फिर Exercise 7.5 का आपसे क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 22, 22, क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 22 आपसे बन जाएगा। तो इसको लगाने के बाद आप उसको चेकआउट जरूर कीजिएगा किस तरीके से लगना है। तो सबसे पहले आपको जो दिया है उसका आप भिन्न के रूप में लेंगे, यानी कि आप बना रहे हैं सबसे पहले कि one upon x plus one and x plus two, ठीक है। तो यहां पर गौर कीजिए, यहां पर x प्लस वन है एंड x प्लस टू है, तो आप इसको ऐसे लिखेंगे कि a upon x plus one plus b upon x plus two, इस रूप में लिखेंगे। बात समझे? आप क्या करेंगे, लासा लेंगे दोनों सिस्टम में। क्या क्या करना है आपको, दोनों सिस्टम में यहां से आप लासा ले लीजिए इस वाले सिस्टम में। तो यहां पर लासा लेंगे, कितना आएगा लासा भाई, x plus one and x plus two, तो ये आ जाएगा a के साथ x plus two plus b के साथ x प्लस वन इतना, एंड ये है अब one upon x plus one and x plus two. तो बेसिकली अगर आप यहाँ दोनों तरफ पक्षों में देखें तो यहाँ आप क्या कर सकते हैं, x plus one and x plus two, x plus one, x plus two cut रहा, ठीक है। तो यहां से आपने क्या कर दिया कि वन बराबर a x plus two plus b and x plus one. और आगे ध्यान रखिएगा, मैं ये वाला जो लाइन इसको नहीं लिखूंगा, मैं डायरेक्ट इस वाली लाइन पे आऊंगा, ठीक है। हाँ, लासा ये, क्योंकि ये आपका, आप डायरेक्ट यहां से इस वाली लाइन पर आ सकते हैं और मैं आगे इस वाली लाइन पे डायरेक्ट जंप आउट करूंगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये बीच वाली लाइन इतनी भी आवश्यक नहीं है लिखना, क्योंकि आपको पता है कि नीचे वाला सिस्टम तो टूट कटना ही कटना है, तो ऊपर क्या बच जाएगा वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये बीच वाली लाइन मैं आगे नहीं लिखूंगा और डायरेक्ट ये तीसरी लाइन पे जंप आउट करूंगा। अब आपको गुणा करना है ना ए और बी का, so a x plus two a plus b x plus b, और x कॉमन निकाल लेना और अचर अचर पद अलग कर लेना, यानी x कॉमन निकालने पर a प्लस बी एक्स और अचर पद निकालना है टू ए प्लस बी। अब इस जो वन है, इस वन को क्या लिख सकते हो, अब इस वन को लिख सकते हो आप zero into x plus one, ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल a plus b X plus two a plus b. अब ये समझना, यहाँ पर करेंगे तुलना, तो ये x के साथ सिस्टम है a प्लस बी, तो यहाँ पर तुलना करने पर जीरो, और ये है भाई अचर पद, तो यहाँ पर इस प्रकार से बना जाएगा। तो यहाँ आप लिखेंगे तुलना करने पर, ठीक है, या फिर आप लिखेंगे दोनों पक्षों की तुलना करने पर, कंपेयरिंग ऑन बोथ साइड, तो तुलना कम करने पर। तो अगर हम तुलना कर रहे हैं यहां से, तो यहां से क्या लिख रहे हैं भाई, a प्लस बी बराबर जीरो, यानी आप बोल सकते हैं कि a बराबर माइनस का b, माइनस का b, और, और टू ए प्लस बी बराबर आना है वन, ए के स्थान पे माइनस का b रखना है, तो माइनस का ये हो जाएगा टू बी प्लस बी बराबर वन, सो ये हो जाएगा माइनस का b बराबर वन, सो वी गेट b बराबर माइनस वन। अगर b का मान माइनस वन है तो इसलिए a का मान कितना हो जाएगा, a बराबर था माइनस का b, तो a बराबर हो जाएगा माइनस माइनस वन, तो यहां से हमें मिला a बराबर वन, ठीक है। अब आपका जो भिन्न था, भाई भिन्न क्या था आपका, one upon x plus one and x plus two, ये किस रूप में टूटा था, a upon x plus one plus b upon x plus two. तो यहां से a का मान रखा आपने one upon x plus one और प्लस b का मान रख रहे हो आप minus one, so minus one upon x plus two. तो ये जो भिन्न थी इसको आपने तोड़ा one upon x plus one minus का one upon x plus two इस रूप में, ठीक है, one upon x plus one and x plus two को इस रूप में आपने तोड़ दिया। अब इस चीज का Integration कर रहे थे कि one upon x plus one x plus two and d x, तो बराबर इसका आप Integration कर रहे हैं कि one upon x plus one minus का one upon x plus two and d x, तो अलग अलग कर देंगे, integration of one upon x plus one d x minus integration of one upon x plus two d x. अब यहां समझने वाली बात है कि वन अपॉन एक्स का, देखना मैं आपको प्रतिस्थापित करके भी बता रहा हूं और डायरेक्ट भी बताने वाला हूं, कैसे कि integration of one upon x d x क्या होता है भाई, लॉग एक्स होता है, है ना। Integration of one upon x d x होता है आपका सिस्टम लॉग एक्स। अब x अगर आपका सिंगल है, x अगर आपका सिंगल है तो आपका डायरेक्ट बन जाएगा, और उसके साथ कोई अचर पद है तो उस अचर पद को भी लेते हैं और वो अचर पद आपके फंक्शन में कोई परिवर्तित नहीं करता है, कुछ भी और अंतर नहीं डालता है। तो डायरेक्ट आप यहां से log x plus one minus का log x plus two कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं दोनों सिस्टम में बात करूं तो यहां पर आप मान लेते हैं कि माना, अगर मैं सिस्टम की बात कर लेता हूं तो दोनों सिस्टम में आप ऐसे मान लीजिए, मैं प्रतिस्थापित करके भी बता रहा हूं, तो माना x प्लस वन बराबर t, सो यहां से आपको मिलेगा dx बराबर dt। और यहां पर आप मान लीजिए किस हिसाब से कि माना माना x प्लस टू बराबर u and dx बराबर du, ठीक है। तो अगर आपने ये चीज कन्वर्ट इसमें पुट कर दी तो यहां से Integration ऑफ ये हो जाएगा भाई one upon t d t minus integration of one upon u d u. तो यहां से कितना मिल जाएगा भाई लॉग टी माइनस का लॉग यू प्लस का सी। सो, t के स्थान पर रखना है आपको x plus one log x plus one minus का log x plus two plus c. तो माइनस में आपको पता है कि चीज बटे में चली जाएगी लॉग के लिए, log x प्लस वन, यहां पर आप लिख सकते हैं log x plus one upon x plus two इतना और प्लस सी, ये हो जाएगा आंसर। या फिर अगर मैं वही कहूं इस बात के लिए कि आप इस चीज को डायरेक्ट अप्लाई करें, कैसे? देखो जैसे मैंने आपसे कहा कि यहां पर x प्लस वन है तो x के साथ कुछ, पहली बात तो कुछ चीज नहीं है, और वन अपॉन में अगर x है तो वो लॉग में कन्वर्ट होता है समाकलन के लिए। तो यहां से आप इस चीज के लिए समझना, मैं यहां से बता रहा हूं फिर से, आपको कुछ नहीं करना, ज्यादा कुछ नहीं सोचना है कि मैं ये फॉर्मूला आपको बता रखा है और डायरेक्ट आपको अप्लाई कर देना। और ये चीज मैं डायरेक्ट कर, बताऊंगा क्योंकि आप प्रतिस्थापित बार बार करेंगे तो आपका टाइम कंज्यूम होगा इतना, ठीक है। आपको कुछ नहीं सोचना है, आपको ये जो लाइन दी है इस लाइन के बाद डायरेक्ट आपको जंप आउट करना है इस वाली लाइन पे, सीधे यहां आना है, इसको इस, इस वाली लाइन पे आ जाना है, log x plus one minus log x plus two plus c. क्या ध्यान रखना है कि वन अपॉन एक्स प्लस वन है तो सिस्टम सीधा आपको लॉग में कन्वर्ट कर देगा, and one upon x plus two था तो यहां पर भी डायरेक्ट लॉग में कन्वर्ट कर देना है, यानी कि आपको जो इतना मान, माल मटेरियल था इसको नहीं लिखना है। फिर से मैं बता देता हूं, मैं अगर मैं इसको साफ कर दूं और मैं आपसे कहूं कि किस प्रकार से आप इसमें कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये समझ लीजिए, यहां से आप डायरेक्ट कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। इतना आप समझ गए होंगे आंसर किस प्रकार से निकालना है, प्रतिस्थापित करना है, ठीक है। लेकिन मैं आपसे चाहता हूं कि आप इसको थोड़ा सा डायरेक्टली करें, किस प्रकार से डायरेक्टली करें वो मैं आपको समझा रहा हूं। रुकिए एक सेकंड का वेट करना है। यहां पर मैं आपको इस प्रकार से, देखिए फॉर्मूला तो ये हो गया आपका, ठीक है। तो अब यहां से आप डायरेक्ट जंप आउट करेंगे कि one upon x plus one है, ठीक है। बहुत से टीचर कहेंगे नहीं वो प्रतिस्थापित नहीं, प्रतिस्थापित का सिस्टम आप तो आप जरूरी नहीं कि हर बार प्रतिस्थापित वाला सिस्टम करें, ठीक है। हर बार प्रतिस्थापित वाला सिस्टम नहीं आपको जरूरी है कि अप्लाई करना, आपका तो आंसर चाहिए ना, आंसर हम दे रहे हैं और आपको वो चीज समझ में आनी चाहिए कि वन अपॉन में सिस्टम है और वन अपॉन में सिस्टम एक्स के साथ लॉग में कन्वर्ट होता है तो आपका सीधा सिस्टम लॉग में जाएगा। लॉग एक्स प्लस वन माइनस का log x plus two plus c, यह आप अप्लाई करेंगे डायरेक्ट, इस बात को ध्यान रखिएगा, log x plus one upon x plus two and plus c, तो ये हो जाएगा भैया आंसर, ठीक है। अब यहां पर बहुत से स्टूडेंट सोचेंगे सर यहां पर मोड लगा रहता है आंसर में, देखो भैया लॉग के साथ लॉग माइनस टू इज नॉट आपका ये आपका सही नहीं है, ठीक है, लॉग माइनस टू सही नहीं है। तो जब लॉग के अंदर माइनस टू हो ही नहीं सकता है तो फिर आपको वहां पर पहली बात माइनस लेना ही नहीं है। इसलिए क्वेश्चन में आपके जो सॉल्यूशन होता है वहां पर मोड लगा रहता है। तो अगर आप मोड लगाएं या ना लगाएं ये जरूरी नहीं है। हाँ, अगर आप मोड लगाना चाहो तो मोड लगाने से ये होता है कि वो जो चीज है वो हमेशा पॉजिटिव में आनी चाहिए, बस इतना बताता है। ना भी लगाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैं लॉग के साथ वहां पर मोड नहीं ले रहा हूं, आपने मेरा वीडियो जो भी देखे वहां पर लॉग के साथ मैंने मोड नहीं लिया है। अगर आप लेना चाहो मोड तो ले लो, कोई भी दिक्कत नहीं है, मोड लगाने में क्या जा रहा। तो मैंने ये कारण बता दिया कि वहां पर मॉड जो लगा रहता है क्यों लगा रहता है, क्योंकि लॉग माइनस टू का कोई आंसर नहीं होता है। हाँ, लेकिन लॉग टू सही है, इसलिए वहां पर आपका मॉड लगा रहता है। इसका मतलब क्या कि लॉग के साथ निगेटिव वैल्यू पॉसिबल नहीं है, मतलब उसका आंसर ही नहीं आएगा, तो वहां पर मॉड लगा रहता है ताकि वो वैल्यू पॉजिटिव हो सके, इस वजह से मॉड लगा रहता है। बात समझ गए होंगे आप मेरी, ठीक है। अब इस आधार पर उदाहरण नंबर एक के आधार पर आपको क्वेश्चन नंबर एक और 22 एक्सरसाइज का लगा लेना है, ठीक है। उदाहरण नंबर 12 की बात कर लेते हैं। आपको सवाल कुछ इस प्रकार से दिया कि integration of x square plus one d x का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो अब इस पर सवाल पे आने से पहले एक चीज आपको समझना पड़ेगा कि हमेशा इस बात को याद रखिएगा कि जो हर की घात है वह अंश की घात से बड़ी होनी चाहिए। हर की घात अंश की घात से बड़ी होनी चाहिए। कहने का मतलब कि हर ये होना चाहिए, हर की घात इज ऑलवेज ग्रेटर देन अंश की घात, अंश की घात, ये हमेशा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है, अगर ऐसा नहीं है, अगर ऐसा हो जाता है कि अंश की घात या तो बराबर में है या फिर इससे बड़ी है, अगर ग्रेटर देन और इक्वल टू हर की घात दे रहा है, हर की घात, उस केस में, इस केस में समझना, ये एक पॉइंट है, ये इस, ये सेकंड पॉइंट है। इस केस में आप अगर अंश की घात बड़ी है हर की घात से या बराबर है, ठीक है, इस केस में हर का भाग अंश में दे देंगे, अंश में दे देते हैं, ठीक है, गॉट इट। इस बात को ध्यान रखिएगा कि अगर अंश की घात बड़ी है या बराबर है हर की घात से, तो हर का भाग अंश में दे देंगे, हर से हम भाग दे देंगे अंश में। तो यहाँ पर सिंपली यही काम करेंगे कि x square minus five x plus six, यहाँ पर देख लीजिए आप जो घात देख रहे हैं, यहाँ पर मैं बात करूं तो अंश में भी यहाँ पर एक्स की घात कितनी है दो, और हर में भी एक्स की घात कितनी है दो, तो बराबर घात हो गई। अब हर का भाग अंश में दे दीजिए, तो सबसे पहले आप भाग देंगे सिस्टम है आपके पास x square plus one upon x square minus का फाइव एक्स प्लस सिक्स, सिक्स, ये है भाग सिस्टम। तो पहले तो आप भाग देंगे, ठीक है। तो चाहो तो ये काम फेयर में कर सकते हो, चाहो तो आप रफ में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अगर हमने भाग दिया एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस सिक्स से एक्स स्क्वायर माइनस वन में, तो कितनी बार में जाएगा भाई, भाग तो जाएगा एक बार में, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर है ना, तो भाग जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस सिक्स। तो यहाँ पर ले लेंगे माइनस, चिन्ह बदलेंगे माइनस प्लस और माइनस, तो सिस्टम में के हिसाब से ये आपका कट जाएगा सिस्टम यहाँ पर, और बचे जाएगा भाई फाइव एक्स एंड यहाँ पर कितना बच जाएगा minus six and minus one, तो आ जाएगा माइनस का सेवन। तो अब आप लिखते कैसे हैं, जो आपका भाज्य होता है, भाज्य बीच वाला सिस्टम क्या होता है, समझना मेरी बात, अगर आपको चीजें याद हो तो मैं आपको बता दूं, ये बीच वाला सिस्टम कहलाता है भाज्य, ये वाला सिस्टम होता है भाजक, ये वाला सिस्टम होता है आपका भागफल, और ये वाला सिस्टम होता है शेषफल। तो फॉर्मूला क्या बनता है इस हिसाब से, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। यह फॉर्मूला आप याद रखिएगा, ठीक है। तो इस एक्स स्क्वायर प्लस वन के जो सिस्टम है, इसको आप इस प्रकार से भी, एक्स स्क्वायर प्लस वन के सिस्टम को आप इस प्रकार से भी लिखेंगे कि वन और फाइव एक्स माइनस सेवन, ठीक है। यहाँ पर आप फाइव एक्स माइनस का यहाँ पर प्लस सिक्स है ना, हाँ भाई, एक्स स्क्वायर प्लस वन, एक चीज और यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस वन है, तो प्लस वन के हिसाब से एक चीज यहाँ पर ध्यान नहीं दिया था कि यहाँ पर गौर कीजिए मेरी बात को, यहाँ पर सिस्टम समझिएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस वन था, अब प्लस वन है और यहाँ पर छह कैसा है, छह माइनस का है, तो माइनस छह में से प्लस एक जाएगा तो माइनस का पांच बच जाएगा, अभी बेहतर है, ठीक है। तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन को हम जो लिख सकते हैं भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल के रूप में, इस हिसाब से कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी आप एक्स स्क्वायर प्लस वन को लिख रहे हैं, भाजक कितना भाई, एक्स स्क्वायर माइनस का five x plus six into भागफल कितना वन और प्लस शेषफल कितना फाइव एक्स माइनस फाइव। अब एक्स स्क्वायर माइनस इसकी वैल्यू यहां पर आप लिख दें अगर, तो यहां से क्या हो जाएगा, समझना मेरी बात को, यहां से आपको ये मिलेगा x square minus five x plus six into one plus five x minus five upon में x square minus five x plus six. अब इसका भाग अगर आपने दिया तो x square minus five x plus six upon में X square minus five x plus six, six plus five x minus five upon x square minus five x plus six. तो ये ऊपर नीचे से कट रहा है, यानी आपको बचना कितना है, आपको बचना है one plus five x minus five upon x square minus five x plus six. तो यहां से आपका ये बचना है। तो यहां से आपको क्या मिल गया, ये क्या पता चल गया भाई, देख लो ये वन कितना था, ये वन था भागफल, वन कितना था भागफल, प्लस कर रहे हैं, और ये फाइव एक्स माइनस क्या फाइव क्या था, ये था शेषफल, और ये नीचे वाला क्या था, ये नीचे वाला था आपका भाजक। ठीक है, तो आपको फॉर्मूला किस प्रकार से बनाना है, अगर जो भी कन्वर्ट करना है वो बनाना है भागफल प्लस शेषफल ऊपर हो जाएगा और भाजक नीचे हो जाएगा, बस इस तरीके से बनाना है। ध्यान रहेगा मेरी बात, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, हाँ मैंने एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से बताने की कोशिश की आपको कि किस प्रकार से सिस्टम होता है। ठीक है ना, तो इसको आप क्या लिख लेंगे, चाहे आप भाग जो दिया था आपने उसको लिखे रहिए, उसको आप हम लिखे रहते हैं इस तरीके से, समझ लीजिए, ये फॉर्मूला याद रखिएगा। ठीक है, ये भाग जो दिया है आप चाहो तो उस भाग को फेयर में भी लिख सकते हो, ये सारा काम आपका रफ का था, ये भाग चाहे फेयर में ले लो चाहे रफ में ले लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो यहां से आप इसको लिख रहे हैं, अगर मैं बात करूं x square plus one upon x square minus five x plus six, तो मैंने आपसे क्या बताया कि आप ये जो भागफल है उस भागफल को लिखेंगे, देन प्लस शेषफल ऊपर लिखेंगे five x minus five upon नीचे आप भाजक लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस सिक्स। ठीक है, इस प्रकार से लिखेंगे। अब इस फाइव एक्स माइनस फाइव को तोड़ेंगे, अब सिस्टम समझिएगा, इस five x minus five upon x square minus का फाइव एक्स प्लस सिक्स को आपको तोड़ना है, जो आपने उदाहरण नंबर ग्यारह में जिस प्रकार से तोड़ा था, बात समझिएगा। ठीक है, तो एक बार मैं फिर से आपको याद दिला दूं किस प्रकार से सिस्टम था कि यहां आप उदाहरण नंबर ग्यारह में पकड़ रहे थे इस बात को कि यहां पर जो दोनों की अंश की और हर की जो घात थी वह बराबर थी, और अगर अंश की घात बराबर या बड़ी हो जाए हर की घात से तो हम हर का भाग अंश में दे देते हैं। उस केस में आपने क्या किया कि इस जो आपका ये भिन्न थी इसमें आपने x square minus five x plus six से एक्स स्क्वायर प्लस वन में भाग दिया और ऊपर आया आपका ये भागफल और नीचे आया ये शेषफल। तो क्या लिख देते हैं, इस भिन्न को आप इस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे कि लिखेंगे आप पहले भागफल, ऊपर जाएगा शेषफल और नीचे जिससे भाग दिया यानी कि भाजक उसको लिखेंगे। अब ये जो आपका सिस्टम बना ये भिन्न, अब इस भिन्न को आंशिक रूप में आप कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो ये आपने भिन्न पकड़ ली और यहां पर ले रहे हैं ए अपॉन, पहले तो आप इसको आप तोड़ेंगे नीचे, नीचे जो फैक्टराइज हो जाएगा ना, कितने में टूट जाएगा फाइव एक्स माइनस फाइव में। आपको याद दिला दूं कि तीन दूनी छह और तीन दो पांच यानी माइनस टू माइनस थ्री में कन्वर्ट होगा। तो ये जो टूट जाएगा, समझिएगा बात, ये टूट जाएगा x minus two and x minus three के रूप में।
बात समझ में आई? ये जो माइनस फाइव है किसमें टूटेगा, minus two and minus three में। तो आप क्या लिखेंगे, x minus two and x minus three, simple. और गुणनखंड करना आपको कक्षा आठ से सिखाना शुरू कर दिया जाता है। यूपी बोर्ड वालों की जो किताब चलती है कक्षा छह से, कक्षा, कक्षा सात से, कक्षा आठ से, छह में भी थोड़ा बहुत आपको बताया जाता है, लेकिन आठ में, कक्षा आठ में जब आप आते हैं तो प्रॉपर तरीके से आपको बताया जाने लगता है, ठीक है। इसके अलावा बाकी लोग भी जानते हैं, जो बाकी बोर्ड के हैं उनको भी मैं बता दूं कि आप लोग गुणनखंड करना बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि आप कक्षा बारह में आ गए हैं, कैलकुलस पढ़ रहे हैं, कलन हल कर रहे हैं, कलन को अवकलन और समाकलन, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपके लिए नॉर्मल होनी चाहिए बेसिकली। तो आगे बढ़ते हैं और यहां से इसको आप तोड़ेंगे किस प्रकार से कि a upon a upon x minus two plus b upon x minus three. फिर मैंने आपको याद दिला दूं कि कैसे कराया था, इसका आपको लासा लेना है। और उदाहरण नंबर मैंने ग्यारह में आपको बताया था कि मैं अब लासा को एक जो बीच की लासा वाला स्टेप था उसको मैं स्किप करता जाऊंगा और उसको मैं अगले उदाहरण से करता जाऊंगा। आपको ये ध्यान रखना है कि ये सिस्टम आपका इस प्रकार से बनेगा कि five x minus five upon x minus two x minus three बराबर लासा लेंगे किसका, x minus two x minus three, a के साथ आएगा भैया x minus three and b के साथ आएगा x माइनस टू। ये तिरछा जाता है, ध्यान रखना, ये ये लाइन इसके साथ जाएगी भाई, ये सिस्टम इसके साथ जाएगा, तिरछा जाता है, याद रहेगा बिल्कुल। और मैंने आपसे कहा नहीं कि इस सिस्टम को, इस वाली लाइन को मैं स्किप करूंगा आगे अगले उदाहरण से, ठीक है। अब यहां पर सिस्टम x minus two से x minus two and x minus three से x माइनस थ्री सिंपली कटेगा। तो यहां से आपको क्या पकड़ लेना है, ये आ जाएगा भाई फाइव एक्स माइनस का five, five x minus five बराबर a and x minus three plus b and x minus two. और जैसे मैंने आपसे कहा कि ये लाइन पकड़ेंगे सबसे पहले और उसके बाद मैं डायरेक्ट इस लाइन पे आ जाऊंगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि आपको क्या ले लेना है, फिर आपको ये ले लेना है कि फाइव एक्स माइनस फाइव पकड़ लेना है बस इतना, और ए के साथ गुणा करा देंगे हम इस चीज का और बी के साथ हम गुणा करा देंगे इस चीज का, बस सिंपली ये पकड़ लेना आपको, ठीक है। इस तरीके से लेंगे, ध्यान रहेगा आपको। बस आगे इस चीज को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपको गुणा करा देना है तो फाइव एक्स माइनस फाइव बराबर ए एक्स माइनस का three a plus b x minus का टू। और आ, अगली बार से मैं इस गुणे को भी नहीं चाहूंगा कि आप प्रेफर करो, आप तो डायरेक्ट करो, और कैसे डायरेक्ट करना है वो आगे समझ लेंगे, ठीक है ना। हाँ, डायरेक्ट कैसे करना है वो समझना आप कि अब फाइव एक्स माइनस फाइव बराबर कॉमन निकालेंगे हम a plus b x minus का थ्री ए एंड माइनस का यहाँ टू बी है, माइनस का टू बी। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि आप ये वाली लाइन लिखिए, इसके बाद डायरेक्ट जंप आउट कीजिए इस वाली लाइन को। ये वाली भी लाइन आपकी अननेसेसरी होगी क्योंकि आपको डायरेक्ट इस पे आना है। अगर आप आ पाए, नहीं तो गुणा कर लो, नहीं तो गुणा कर लो, सिंपल। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि क्या नेसेसरी है। ये वाली लाइन आपकी लिखिए, ठीक है, ये वाली लाइन लिखी आपने, देन इस लाइन की कोई आवश्यकता नहीं थी, ठीक है, अगले अगले उदाहरण से मैं ये करने वाला हूं। देन इस वाली लाइन को लिखिए, इस वाली लाइन की कोई आवश्यकता नहीं थी, इसको स्किप कीजिए और ये लिखिए। अब देखिए पांच लाइनें थी, पांच लाइन में अगर आप दो लाइन छोड़ रहे हैं तो आपका टाइम बच रहा है। ये चीज आपको आना चाहिए, एक्यूरेसी एंड स्पीड। कक्षा बारह के बोर्ड में आपका पेपर छोटा नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। आप क्या कर देना है, सिंपली तुलना करने पर किस प्रकार से आप पेपर करेंगे इस बात को भी ध्यान रखिएगा, तुलना करने पर, ठीक है, और गलती नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर आप दो सीढ़ियां चढ़ते हैं तो आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ता है, क्योंकि दो सीढ़ियां चढ़ने में कभी-कभी फिसल भी जाते हैं। तो फिसलना नहीं है, जिद करनी है, अपनी हदों को पार करना है और जल्दी जल्दी अच्छी तरीके से स्पीड तरीके से काम करना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सो तुलना करेंगे। अब तुलना आपको कैसे करनी है भाई, यहां पर जो x है उसकी तुलना x के साथ हो जाएगी और अचर पद की तुलना अचर पद के साथ हो जाएगी, सिंपली, ठीक है ना। ये बात आप समझ रहे होंगे। तो इस चीज को मैं हटाता हूं, ये इतना सिस्टम। तो यहां से आपको कितना मिल जाएगा, तुलना करेंगे a प्लस बी बराबर फाइव, सो यहाँ a बराबर कितना मिलेगा, फाइव माइनस बी। अब अचर पद की तुलना करेंगे आप और माइनस का थ्री ए माइनस का टू बी बराबर माइनस का five and minus three and five minus B minus का टू बी बराबर माइनस फाइव एंड माइनस का पंद्रह प्लस का थ्री बी माइनस का टू बी बराबर माइनस फाइव। सो ये कितना हो जाएगा भाई, बी बराबर माइनस का थ्री बी से टू बी गया, three B minus two B, तो बी बचेगा एंड माइनस फाइव प्लस का fifteen, so we get B बराबर टेन, बी का मान आपको मिल गया दस और यहां पर रख देंगे, इसीलिए ए बराबर कितना मिल जाएगा भाई, ए बराबर हो जाएगा फाइव माइनस बी का मान दस, तो यहां से ए का मान मिल गया आपको माइनस का पांच, ठीक है। अब ए और बी का मान आप यहां रख रहे हैं, किस वाले सिस्टम में रखना था, five x minus five, five x minus five and ये था आपका x minus two and x minus three. So we get कितना, ए का मान माइनस पांच, तो माइनस का पांच बटे x minus two plus B का मान दस बटे एक्स माइनस थ्री। ये बात समझ गए होंगे, कहां पर रखा आपने, इस सिस्टम में रखा। ये जो सिस्टम आपने बनाया था ना, ये फाइव एक्स माइनस फाइव और x square minus five x plus six, तो ये सिस्टम आपने बनाया, इसमें आपने रख दिया ए की वैल्यू माइनस पांच और बी की वैल्यू एक्स माइनस थ्री, ए की वैल्यू माइनस पांच और बी की वैल्यू एक्स माइनस थ्री रख दी। अब इस सिस्टम को आपको कहां पर रखना है, इस सिस्टम को आपको इस जगह पर पुट करना है, ये आप देख रहे थे, है ना, इस सिस्टम को आपको इस जगह पर पुट कर देना, इस जगह पर, है ना, सिस्टम बिल्कुल पूरा आपका क्लियर है, इस जगह पर आपको पुट कर देना सिंपली, ठीक है। तो प्लस वन था, वन प्लस करके था, तो आपके पास सवाल था भाई कि x square plus one upon X square plus one upon x square minus five x plus six, इसको आपने कन्वर्ट किया था one plus five x minus five upon x square minus five x plus six में। देन इस चीज को आप लिख रहे थे one plus five x minus five upon x minus two and x minus three में। एंड ये सिस्टम आप देख रहे हैं कि फाइव एक्स माइनस फाइव को अपन ने फाइव एक्स माइनस फाइव को अपन ने इस रूप में कन्वर्ट कर दिया, तो ये चीज यहाँ पर पुट होके आ जाएगी कि वन माइनस का five upon x minus two plus का ten upon x minus three. अब इसका आप Integration करा लेंगे, यानी integration of x square plus one upon x square minus five x plus six and d x बराबर क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा सिस्टम आपका, अलग अलग कर देते हैं सबका, चाहो तो इकट्ठा कर दो, integration of one minus five upon x minus two plus का ten upon x minus three and d x, simple, ठीक है ना। और जैसे मैंने आपसे कहा था उदाहरण नंबर ग्यारह में, क्या कि यहां देखो x माइनस टू है, x सिंगल है और वन अपॉन एक्स होता है लॉग x, तो सीधा सीधा आपका log x माइनस टू होगा एंड यहां पर भी log x माइनस थ्री होगा, ठीक है। तो ये कितना सिस्टम बनेगा अगर मैं आपको बताऊं, वन का तो हो जाएगा x माइनस पांच बाहर निकलेगा, ये कहलाएगा log x minus two plus दस बाहर निकलेगा, ये कहलाएगा log x minus three and plus c, ठीक है ना। इस तरीके से सोचेंगे, क्लियर है बात। तो ये हो जाएगा आपका फाइनल आंसर। अब आप समझ गए होंगे किस तरीके से चीजों को सोचना है, समझना है और सवालों को किस प्रकार से आपको टैकल करना है, हल करना है, देखना है और अटैक बोलना है, ठीक है, यलगार हो, इस तरीके से आपको सवाल कर देना है, एकदम बिल्कुल फ्लुएंटली करना है, बिल्कुल मजा आ जाए, मौज काट दो, इस तरीके से सवालों को देखना है, समझना है, सॉल्यूशन उसका करना है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं और आगे अपन प्रोसीड करते हैं उदाहरण नंबर तेरह की तरफ। पेज नंबर आपका थ्री थ्री सिक्स है, तीन सौ छत्तीस। सो उदाहरण नंबर आपका तेरह जो दे रहा है, उदाहरण नंबर तेरह दे रहा है integration of three x minus two upon x plus one का square and x plus three and d x का मान ज्ञात कीजिए। अब देखो यहां पर फिर वही बात आ गई कि यहां पर जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि अगर x प्लस वन का होल स्क्वायर है तो एक बार सिंगल लेना है, एक बार फिर स्क्वायर लेना है। और यहां पर आप अगर गौर करें तो अंश की घात हर की घात से छोटी है। यहां पर देखो, यहां पर घात दो हो गई और यहां घात एक हो गई, तो दो और एक मिला के तीन घात हो गई, तो यहां पर आपकी तीन घात हो गई और यहाँ ऊपर आपकी एक घात है, तो भाग देने की कोई जरूरत है नहीं है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप ले रहे हैं three x minus two upon x plus one का whole square and x plus three. तो बराबर में क्या कर लेना है, एक बार सिंगल और एक बार आपको घात के डबल लेना है, एक बार स्क्वायर लेना है। तो a upon x plus one then b upon x plus one का स्क्वायर, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है, एक बार सिंगल एंड अब बचा सी, अब क्योंकि आपको x प्लस तीन भी तो लेना है, तो x प्लस तीन ले लेंगे इस तरीके से, ठीक है।
इस प्रकार आप x प्लस तीन ले लेंगे। अब यहां पर क्या करेंगे, इस बात को समझिएगा, एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूं कि लासा जो लेंगे वो किस हिसाब से जाएगा, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूं आपको लासा वाला सिस्टम। तो लासा वाला जो सिस्टम जाएगा वो जाएगा तो x प्लस वन का होल स्क्वायर जाएगा एंड x प्लस थ्री जाएगा। अब क्या करेंगे, x प्लस वन का अगर आपने भाग दिया तो एक x प्लस वन बचा, तो ये a के साथ जाएगा भाई x plus one and x plus three, ठीक है। b है x प्लस वन का होल स्क्वायर, तो b के साथ जाएगा भाई x प्लस थ्री, एंड c के है x प्लस थ्री, तो ये जाएगा c के साथ x प्लस वन स्क्वायर। बस इस तरीके से सोचते हैं, समझ गए बात। तो लासा में आपका ये सिस्टम बनेगा, ठीक है। एंड uh, बाद में क्या होगा कि जब आप इस चीज को आप यहाँ पर रेप्लिकेट करेंगे, यहाँ पर चीज लिखेंगे, तो जो बटे वाला सिस्टम है वो कट जाएगा। तो बेसिकली मैं वो चीज हटा देता हूँ कि ये लासा वाला जो सिस्टम है वो कट जाएगा, तो आपको इतना मिलेगा। समझ गए बात मेरी कि इस हिसाब से सिस्टम चलेगा। तो यहां पर अगर आप गौर कर पाए, ए था तो ए के साथ आपका x प्लस वन था, अब ए x प्लस वन तो सिंगल था, तो एक बार x प्लस वन चूंकि सिंगल था तो एक x प्लस वन आएगा, एक x प्लस थ्री आएगा सिंपली। एंड b की बात कर लूं तो यहां पर x प्लस वन का होल स्क्वायर था, अब चूंकि x प्लस वन का होल स्क्वायर कट जाएगा तो आपके साथ जो बचेगा सिर्फ x प्लस बी के साथ x प्लस थ्री बचेगा। एंड अगर मैं c की बात करता हूं तो यहां पर सिर्फ x प्लस थ्री था, तो x प्लस थ्री कटेगा, सो कितना बचेगा, x प्लस वन का होल स्क्वायर कटेगा, बचेगा इतना। इस प्रकार से सोचते हैं भैया हल करते समय, ठीक है। हम्म, इस चीज को समझिएगा। एंड यहां पर है थ्री एक्स माइनस टू। अब अगर आप इसको गुणा करके हल करते हुए जाएंगे तो ये जा, चीज जाएगी बहुत लंबी खिंच जाएगी, ठीक है। क्योंकि मैंने उदाहरण नंबर 11 और उदाहरण नंबर 12 में क्या बताया कि ए का गुणा करा दो, फिर बी का गुणा करा दो, फिर तुलना कर दो। वो आप अगर यहां से करेंगे तो वो चीज लंबी खिंच जाएगी। तो करना क्या है, क्या सिस्टम अप्लाई करना है आपको, ये है ट्रिक के रूप में, आप ध्यान रखिएगा। ये बढ़िया सी एक छोटी सी आपकी ट्रिक रहेगी, ध्यान रखिएगा। करना क्या है, ए के साथ ये x प्लस वन है तो एक बार x प्लस वन को जीरो ले लेंगे। क्या करेंगे, x प्लस वन को जीरो, फिर एक x प्लस थ्री है तो एक बार x प्लस थ्री को जीरो कर लेना, बस ऐसा ये है आपकी ट्रिक, ठीक है। तो क्या है ट्रिक के रूप में, माना, फिर से मैं बता दूं एक बार कि अगर आप इस पूरी चीज का गुणा और जोड़ करके अलग-अलग निकालेंगे तो यह चीज बहुत ज्यादा लेंदी होती जाएगी। ऐसा नहीं है कि करना नहीं पड़ेगा, आगे आपको स्थिति ऐसी बनेगी कि आपको गुणा ही करना पड़ेगा, आप और कोई चीज नहीं अप्लाई करोगे। लेकिन ट्रिक क्या है, आपको ट्रिक मैं बता दूं कि ट्रिक इस तरीके से रहेगी जो आपको सिस्टम दिया है, ठीक है। जैसे यहां पर दिया x plus one, x plus one, तो एक बार x प्लस वन को जीरो के बराबर करके वैल्यू निकाल के आप चीजों को हल करोगे। देन एक बार आप x प्लस तीन है तो x प्लस तीन को जीरो के बराबर हल करेंगे। कैसे करना है कैसे नहीं करना है समझिए। माना X प्लस वन बराबर जीरो, तो x की वैल्यू कितनी मिली, माइनस का एक। अब इस x की वैल्यू को याद रखिएगा, आप यहां पर भी पुट करेंगे, ठीक है, हम्म, यहां पर भी पुट करने वाले हैं, रखने वाले हैं, ठीक है ना। सो x प्लस वन बराबर जीरो, अब x प्लस वन जीरो रखेंगे तो ये a वाला पार्ट पूरा जीरो हो जाएगा, बताइए होगा कि नहीं। X प्लस वन को यहां जीरो रखने पर x a वाला पार्ट पूरा zero, and x plus one का मान अगर आपने जीरो रखा तो c वाला पार्ट पूरा जीरो, बिल्कुल c वाला पार्ट भी पूरा पूरा सिस्टम आपका जीरो हो जाएगा। तो यहां पर आपने क्या किया कि b वाला पार्ट बच जाएगा, तो x का मान माइनस एक रखा तो थ्री माइनस एक माइनस टू, a का मान जीरो हो रहा, c का मान जीरो हो रहा, तो यहाँ b का मान बचेगा minus one plus three, x का मान यहाँ रखना है, x का मान यहाँ रखा तो minus one plus three, so we get minus three minus two बराबर b इंटू का ये बच जाएगा टू, ठीक है, टू बच जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो रहा, माइनस का फाइव बराबर b इंटू टू, यानी कि b की वैल्यू आ गई माइनस की पांच बटे दो। ऐसे सोचना है भैया। और मैंने आपसे क्या कहा, एक बार आपने x प्लस वन का मान जीरो रखा, अब एक बार x प्लस थ्री का मान जीरो रखोगे, माना माना x प्लस थ्री बराबर जीरो, तो x बराबर कितना रख रहे हैं, माइनस तीन, ठीक है। अब x का मान यहां पर आप माइनस तीन रखोगे। दूसरी बात समझिए कि जैसे ही अगर आपने x का मान माइनस तीन या x प्लस तीन बराबर जीरो, क्या माना आपने कि x प्लस तीन बराबर जीरो माना, तो उस केस में ये x प्लस तीन है तो ये a का मान जीरो कर देगा, और यहां पर भी x प्लस तीन है तो ये b का मान भी जीरो कर देगा। अब बचा c, तो यहां पर आपका c का मान बचेगा और c का मान आप निकाल लोगे। कौन सा मान बचेगा आपके पास, c का मान बचेगा। A और b जीरो हो रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो c का मान बचना है थ्री एक्स माइनस टू में थ्री, x में रखना है माइनस का three minus two, and c का मान बचना है, c के साथ था x प्लस वन का होल स्क्वायर, यानी कि माइनस तीन प्लस वन का होल स्क्वायर, तो माइनस का नौ माइनस का दो बराबर c एंड माइनस का two square, so we get minus eleven बराबर सी मल्टीप्लाई फोर, ठीक है। तो यहाँ से c का मान कितना आ गया भाई, माइनस का ग्यारह बटे चार, ठीक है। तो ये मान आ गया आपका a का और सॉरी b का, कहने का मेरा मतलब है b का और c का मान आ गया, ठीक है, b का मान आ गया और c का मान आ, b का मान आ गया और आपका c का मान आ गया यहां से। अब a का मान निकालना है, तो a का मान निकालने के लिए कुछ नहीं, यहां पर अब आप गुणा करके तुलना के रूप में निकाल लेते हैं तो आ जाएगा, ठीक है। सिस्टम समझिएगा, ये जो सिस्टम आपका निकल के आया था थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है, three x minus two, three x minus two कितना आया था, a X plus one x plus three plus b x plus three plus c x plus one का स्क्वायर, ठीक है। तो मैं ये नहीं कह रहा, जो मैंने ये आपको ट्रिक के रूप में थोड़ा सा बताया है, ये ये हर चीज में काम करेगा। अब यहाँ से ए की वैल्यू निकालने के लिए आपको गुणा तो करना ही पड़ेगा, लेकिन यहाँ से ए और बी आपके जो बी और सी की वैल्यू आ गई तो थोड़ी सी चीज आपको रिड्यूस होके मिल गई, थोड़ा सा आपको कम टाइम लगेगा, इस बात को समझिएगा। क्योंकि अगर आप इसको गुणा करेंगे फिर तुलना करेंगे तो वो चीज सिस्टम बड़ी बनती जाएगी, इस बात को ध्यान रखिएगा। कैसे बनेगी ये समझिए। ए का मान निकालने के लिए तो यहाँ आप गुणा करेंगे ही करेंगे, ए का मान निकालने के लिए आप गुणा करेंगे ही करेंगे। थ्री एक्स माइनस टू, तो ए का मान निकालना है तो यहाँ पर पहले गुणा कर लेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक चार हो जाएगा, three x plus three plus b x plus three plus c and ये बनेगा x square plus two x plus one, ठीक है। अब समझिएगा मेरी बात ध्यानपूर्वक। अगर मैं आपसे कहूं कि ये लाइन आपको स्किप करनी है तो देखो एक्स स्क्वायर यहाँ दिया है, एक्स स्क्वायर यहाँ दिया, ठीक है। पहले मैं लिखता हूं फिर मैं गुणा करके भी वैसे समझाऊंगा कि एक्स स्क्वायर दिया तो क्या निकलेगा भाई, ए प्लस सी और एक्स स्क्वायर कर लेंगे। अब आप पकड़ रहे हैं किसका पार्ट, एक्स वाला पार्ट। तो यहाँ पर देखिए ये फोर एक्स है, यहाँ पर बी सिंगल एक्स के रूप में है, यहाँ पर टू एक्स है, तो यहाँ पर क्या कितना निकल के आएगा, फोर ए प्लस बी तो सिंगल आएगा एंड टू सी तो ये हो जाएगा एक्स। इस तरीके से निकालना आपको। एंड अचर पद की बात कर लो तो यहाँ से थ्री है तो थ्री ए, यहाँ पर भी थ्री है तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री बी, और यहाँ पर सिंगल है तो यहाँ पर सी। समझ में आई बात आपको? नहीं तो फिर मैं आपको समझाता हूँ कैसे कि गुणा कर लो अब, ठीक है। अगर समझ में नहीं आई अभी भी तो क्या कर लें, अब यहाँ से हम गुणा कर लेते हैं। तो गुणा करेंगे तो क्या निकलेगा, a x square plus four a x plus three a, then b x plus three b, then c x square plus two c x plus c. इस अब एक्स स्क्वायर वाला सिस्टम अलग निकालोगे कॉमन, यहां से एक्स स्क्वायर कॉमन निकालोगे तो कितना निकल के आएगा, ये निकल के आएगा a plus c x square. Then अगर मैं बात करूं एक्स वाला system four a x b x and two c x, तो यहां से एक्स कॉमन निकालेंगे तो प्लस में four a plus b plus two c निकल के आएगा एक्स। अब आप पकड़ लीजिए अचर पद को three a three b and c, तो यहां से कितना निकल के आएगा three a plus three b plus c. और यही चीज तो मैंने ऊपर लिखवाई थी, रिवर्स करके देख लो ये चीज लिखवाई थी कि नहीं लिखवाई थी। और इस चीज को आपको लिखना है, ये आपकी जो लाइन है ना इसको आप इस कोशिश करेंगे स्किप करने की, बात समझ में मेरी बात, ठीक है। इसको आप कोशिश करेंगे स्किप करने की, ठीक है। तो यहां से इतना सिस्टम बन गया, ये हो जाएगा भाई थ्री एक्स माइनस टू। अब तुलना करेंगे, अब यहाँ देखो एक्स स्क्वायर है लेकिन यहाँ नहीं है, तो क्या जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है एक्स स्क्वायर जब नहीं है तो फिर क्या करेंगे, यहां से तुलना करने पर, तुलना करने पर, अब आप तुलना कर रहे हैं तो तुलना करने पर आपको जो मिलेगा ए प्लस सी बराबर जीरो, क्योंकि एक्स स्क्वायर नहीं है। Then four A plus B plus two C बराबर, यहाँ एक्स है ना, ये, ये सिस्टम एक्स का है, यहाँ पर एक्स कितने दिए, तीन दिए, तो बराबर थ्री कर देंगे। देन आपको दिया है three A plus three B plus C बराबर, ये अचर पद वाला सिस्टम है तो यहाँ पर अचर पद के लिए दिया माइनस टू माइनस टू, ठीक है। तो अब मेरी बात को समझना जो मैंने ट्रिक के लिए बताई थी, आपने ट्रिक लगाया, मतलब वो ट्रिक कह दो चाहे मेथड कह दो चाहे जैसा भी कह दो, जो भी कह दो, आपने वह चीज अप्लाई की उसको, जैसे मैंने यहाँ समझाया था आपको कि बी का मान और सी का मान कैसे निकाला, आपने इस तरीके से मान निकाला कि आपने पहले क्या किया, पहले x प्लस वन बराबर जीरो रख दिया, देन आपने x प्लस तीन बराबर जीरो रख दिया उसको देख के। अब यहां से आपको b और c आसानी से आ गया तो a का मान आसानी से निकाल लोगे, ठीक है। लेकिन अगर आप यह नहीं करते तो फिर आप क्या करते, फिर इन तीनों को आप हल करते। कैसे हल करते कि a का मान a बराबर क्या निकलता है, यहां से a बराबर निकलता आपका माइनस का c। अब इसका मान यहां रखते फिर यहां रखते तो वो कन्वर्ट होता a और b में समीकरण, a और b में, फिर इन दोनों समीकरण को आप हल करते, है ना। तो प्रोसेस तो आपकी वैसी है, लेकिन मेरे हिसाब से जो मैंने ऊपर चीज आपको समझा दी वो थोड़ा आपको सरलता की तरफ लेके जाएगी, ठीक है। हाँ, अब कुछ नहीं करना, आप क्या ए का मान निकालने के लिए आपके पास कुछ नहीं बचा, इस वाले समीकरण में रख दो उठा के सीधा, ए प्लस सी बराबर दे रहा था जो, है ना, ए प्लस सी के लिए दे रहा था, इसमें रख देंगे, इसकी इसकी भी कोई आवश्यकता नहीं है, ये सब सिस्टम हटा दो। सी का मान आपने कितना निकाला था भाई, माइनस का ग्यारह बटे चार निकाला था, तो यहाँ से कह रहे हैं ए बराबर माइनस सी, ए बराबर माइनस माइनस ग्यारह बटे चार, सो वी गेट ए का मान कितना मिल गया आपको, ए का मान मिल गया ग्यारह बटे चार। इस तरीके से देखो सवाल लंबे ही जाएंगे, सवाल आपके लंबे ही जाएंगे, आप ये नहीं सोचिए कि सवाल लंबे नहीं जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, लेकिन उनको तरीका क्या है लगाने का कि वो आप सिंपल वे में हल कर पाए, तो ये है तरीका। समझ गए होंगे आप मेरी बात, ठीक है। तो ए बी सी के मान निकालिए। अब ए बी सी के मान आपको उठा के किस चीज में रख देना है, जो आपने समीकरण बनाया था इस रूप का, ये समीकरण बनाया था नहीं शुरुआत में, ये चीज, इसमें आप ए बी सी के मान उठा के रखने वाले, ठीक है, ठीक है। तो यहां से आप सिस्टम बना रहे हैं, आ, ये सिस्टम जो आपका था three x minus two, three x minus two and upon में एक्स प्लस वन का whole square and x plus three, ठीक है। तो पहले था a upon x plus one, तो a की जगह ग्यारह बटे चार आएगा, यानी कि आप ले रहे हैं ग्यारह बटे चार into one upon x plus one, ठीक है। मैं एक बार और समझा देता हूं आपको, कहीं आपको प्रॉब्लम ना आ जाए इस चीज में, बहुत ही अच्छे तरीके से बारीक बारीक तरीके से समझा रहा हूं मैं आपको। A अपॉन क्या था system, a upon x plus one plus b upon x plus one का स्क्वायर। जब अगर स्क्वायर लगा है तो मैं फिर से बता दूं, अगर स्क्वायर लगा है तो एक बार सिंगल लेना है और एक बार स्क्वायर लेना है, समझ गए होंगे अब मेरी बात, plus c upon x plus three.
अब वैल्यू पुट कर देंगे तो ग्यारह बटे चार जो आएगा ना, वो ग्यारह बटे चार आएगा इस प्रकार से आपका ग्यारह बटे चार into one upon x plus one, है ना। एंड बी का मान आया था माइनस का पांच बटे दो, बी का मान कितना आया था भाई, माइनस का पांच बटे दो, और सी का मान था माइनस का ग्यारह बटे चार। तो बी का मान माइनस का पांच बटे दो था तो भाई माइनस रखेंगे, क्या रखेंगे आप, माइनस रखेंगे। तो आपको इस सिस्टम का जो है वो समाकलन निकाल के दिखाना है। तो यहाँ से आप ले रहे हैं integration of three x minus का two upon x plus one square and x plus three and d x, ठीक है। तो इसकी जगह आपको ये वैल्यू पुट करनी है। तो यहाँ से आप वैल्यू कितनी निकालेंगे, अगर मैं बात करूँ तो ये निकल रही है भाई वैल्यू वन अपॉन फोर को बाहर निकाल लेंगे और integration of one upon x plus one d x minus पाँच बटे दो को बाहर निकालिए, integration of one upon x plus one का whole square d x and minus का ग्यारह बटे चार बाहर निकलेगा integration of one upon x plus three and d x, ठीक है, इतना हो गया। तो यहाँ पर आप क्या लेके चले, माना इस जगह पर, इस वाले पॉइंट में आपको ध्यान रखना है, इस वाले के लिए मैं बात कर रहा हूँ, इस वाले को मानना है आपने, माना x प्लस वन बराबर टी, सो यहाँ पर मिल जाएगा आपको सीधे डी एक्स बराबर डी टी, इस हिसाब से, है ना। तो बेसिकली ये घात के रूप में कन्वर्ट हो, होके आएगा सवाल। तो यहाँ से आप क्या कर रहे हो, अगर ना भी मानो तो डायरेक्ट भी आप अप्लाई कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी। यहाँ पर कितना वन अपॉन फोर, ये तो हो जाएगा भाई log x plus one minus का पाँच बटे तो यहाँ आप कर रहे हैं one upon t square and d t minus का ग्यारह बटे चार, ये हो जाएगा भाई log x plus three plus का सी, ठीक है। तो ये यहाँ पर ले लीजिए one upon four log x plus one minus का ग्यारह बटे चार and log x plus three, ठीक है। तो यहाँ पर ए का मान कितना निकला था, ए का मान ग्यारह बटे चार था, यहाँ पर ग्यारह बटे चार ही रखिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ग्यारह बटे चार log x plus one minus ग्यारह बटे चार log x plus three and ये हो गया माइनस का पाँच बटे दो Integration t की power minus two d t plus c, ठीक है। तो ये कितना ग्यारह बटे चार आपने कॉमन निकाला तो अंदर बन जाएगा भाई log x plus one minus log x plus three इतना, और यहाँ से हो रहा है माइनस का पाँच बटे दो टी की power minus one upon minus one plus का सी, ठीक है। So we get eleven upon four, और अच्छा माइनस में अगर लॉग है log a minus log b तो क्या हो जाएगा बटे में log a upon b, log x plus one upon x plus three, ठीक है, एंड माइनस माइनस हो जाएगा ये प्लस पाँच बटे दो, ये वाला समझ पा रहे होंगे, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस मिलके हो जाएगा plus and five upon two one upon t plus c, ठीक है। और टी का मान रखना है आपको एक्स प्लस वन, टी का मान यहाँ पर रखना है आपको एक्स प्लस वन, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा ग्यारह बटे चार log X plus one upon x plus three, ठीक है, और प्लस का पाँच बटे दो एक्स प्लस वन प्लस का सी। सो ये हो जाएगा भाई आंसर, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं। आपको कह रहा है integration of x square upon में x square plus one, x square plus four and d x का मान ज्ञात कीजिए। ये आपको सवाल कुछ दिया हुआ है इस प्रकार से, ठीक है। तो यहाँ समझने वाली बात ये है कि गौर कीजिए, यहाँ पर, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है। तो क्या करो, इस एक्स स्क्वायर को आप कुछ मान लो अलग से, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या किया कि माना, माना एक्स स्क्वायर बराबर वाई, ठीक है। आपने यहाँ पर सिस्टम जो एक्स स्क्वायर के लिए था वो वाई मान लिया, सम-, समझना। और बेसिकली आप यहाँ पर ना मान के क्या करो, इसको पहले भिन्न रूप में कन्वर्ट, भिन्न रूप वाला निकाल लो हिस्सा। तो क्योंकि आपको आंशिक भिन्न करनी पड़ेंगी, x square upon x square plus one and x square plus four, ठीक है। यहाँ के लिए आपने मान लिया, यहाँ पर इस सिस्टम में माना एक्स स्क्वायर बराबर वाई। अब थोड़ा ये सिंपली तौर पे आप हल कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर की जगह वाई रख रहे हैं, तो यहाँ पर मिल गया आपको y plus one, y plus one and y plus four, ठीक है। सो इसको लिख देंगे आप a upon y plus one plus b upon y plus four. तो यहाँ से कितना आ जाएगा, अगर मैं बात करूँ, देखो आपको पता है यहाँ लासा लेते हैं, ठीक है। और ये चीज़ मैंने आपसे कहा, ये चीज़ को आपको डायरेक्ट करना है, है ना। इस सिस्टम को, ये वाली लाइन को लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अगर डायरेक्ट करेंगे तो अच्छी बात है। तो b के साथ क्या आएगा, y प्लस वन, और यहाँ पर system y upon y plus one and y plus four, ठीक है। तो ये y plus one, y plus one cut रहा है, y plus four, y plus four cut रहा है। तो बेसिकली यहाँ से आपको कितना मिल जाएगा, अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ये y बराबर हो जाएगा a y plus four plus b and y plus one. और जैसे मैंने आपसे कहा कि अगर हो सके तो इस लाइन को लिखने के बाद आप इस लाइन पे डायरेक्ट आइए, और ये आप कर सकते हैं इतना, ठीक है, ऐसी कोई समस्या है नहीं है, ठीक है। देन इसके बाद क्या करना है आपको, गुणा करना है, तो a y, a y plus four A, four a plus b y plus b, तो यहाँ से y कॉमन निकालेंगे तो a plus b y plus four a plus b. और सेम चीज मैंने यहाँ पर कही कि इस वाली लाइन को, बीच वाली लाइन को लिखने की जगह आप इस लाइन पर डायरेक्ट जंप आउट कीजिए और यहाँ इस वाली लाइन के बाद, इस वाली लाइन के बाद आप यहाँ पर आइए, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप इसको हल कर लीजिए और इसको हल करने के बाद आप सीधे यहाँ पर आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको बेसिकली क्या करना है कि y प्लस फोर का गुणा चार के साथ होगा और यहाँ पर y प्लस वन का गुणा b के साथ हो जाएगा सिंपली। देन आपको क्या कर देना है, कॉमन निकाल लेना है। तो y के साथ जो सिस्टम है यानी a y बना और b y, तो ये a plus a plus b y निकल आएगा, then four a and b, ये सिस्टम अलग हो जाएगा। तो यहाँ से आप आसानी से इस वाई लाइन पर पहुंच सकते हैं, इतनी ज्यादा कोई कठिन चीज है नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से क्या करना है आपको, तुलना करने पर, ठीक है ना, तुलना करने पर। तो अगर तुलना कर रहे हैं तो आपको पता है y वाला सिस्टम है, यहाँ पर देखो y के साथ क्या है, वन है ना, तो यहाँ पर a प्लस बी बराबर हो जाएगा वन, तो a बराबर कितना ले रहे हैं आप, one minus b, one minus b ले रहे हैं, और, और कितना है, अचर पद तो है ही नहीं है, तो अचर पद हो जाएगा आपका जीरो वाले सिस्टम के साथ, फोर ए प्लस बी बराबर जीरो, ए का मान रख रहे हैं आप वन माइनस बी, ठीक है, फोर का मल्टीप्लाई है प्लस बी बराबर जीरो, तो यहाँ से कितना निकलेगा, फोर माइनस का फोर बी प्लस बी बराबर जीरो, यानी फोर माइनस का थ्री बी बराबर जीरो, माइनस का थ्री बी बराबर माइनस का चार, तो यहाँ से आपको मिल रहा है बी बराबर माइनस का चार बट्टे माइनस का तीन, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, चार बट्टे तीन। अब बी का मान चार बट्टे तीन आ गया, तो ए का मान था वन माइनस बी, ठीक है, ए बराबर वन माइनस बी, तो ए बराबर हो गया वन माइनस चार बटे तीन, लासा ले रहे हैं, ए बराबर हो गया तीन, यहाँ पर आएगा थ्री माइनस का फोर, एंड यहाँ पर लासा लेने पर कितना आएगा, माइनस का वन अपॉन थ्री, तो ए का मान आ गया माइनस का वन अपॉन थ्री। तो सवाल क्या बना था आपका, y अपॉन में, सवाल बना था y अपॉन में y plus one and y plus four, तो यहां से a का मान निकाला माइनस का वन अपॉन थ्री, तो ये बना माइनस का one upon three, one upon y plus one and plus b का मान कितना आया भाई, चार बटे तीन, तो चार बटे तीन और y की जगह यहां पर ले रहे हैं one upon y plus four. अब सवाल था y के स्थान पे एक्स स्क्वायर के रूप में, है ना, तो यहां पर बेसिकली था क्या कि x square upon x square plus one and x square plus four, ये था। तो यहां से कितना निकलेगा, माइनस का one upon three, one upon x square plus one plus का चार बटे तीन अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस फोर। तो अब इसका आपको समाकलन निकालना है, तो Integration निकाल देंगे कि integration of x square upon x square plus one and x square plus four and d x. तो ये कितना निकल के आ रहा है भाई, माइनस का one upon three integration of one upon x square plus one d x plus का चार बटे तीन integration of one upon x square plus four and d x. तो ये फॉर्मूला किसका अप्लाई हो रहा है, ध्यान देंगे, अगर फॉर्मूला लग रहा है आपका one upon, one upon x square plus a square d x बराबर one upon a tan inverse x, ये वाला लगा रहे हैं फॉर्मूला आप, ठीक है, टेन इनवर्स के लिए लग रहा है, प्लस की चीज है तो इसलिए यहां से क्या करें आप, माइनस का वन अपॉन थ्री, यहां पर तो आ जाएगा सीधा सीधा टेन इनवर्स वन और प्लस का चार बटे तीन यहां आ जाएगा। देखो ए की जगह टू रखना है तो ए की जगह जब टू रख रहे हैं तो ए का मान टू है, तो यहाँ पर कितना आएगा one upon two and tan inverse x upon, यहाँ पर ए लेना था सवाल में फॉर्मूले में, एक्स अपॉन ए, ठीक है, कितना आना भाई, एक्स अपॉन ए आना है, एक्स अपॉन ए ये फॉर्मूले के रूप में। और यहां पर कितना आ जाएगा one upon two tan inverse x upon two plus का सी, ठीक है।
सो टेन इनवर्स वन नहीं, टेन इनवर्स एक्स आएगा यहाँ पर, टेन इनवर्स एक्स फॉर्मूले के हिसाब से। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा भाई आंसर, माइनस का one upon three tan inverse x plus का दो से चार को काट देंगे दो बार में, दो बट्टे तीन and tan inverse x upon two plus का सी। तो भैया ये हो जाएगा आंसर सिंपली। ओके, अगले उदाहरण की बात करते हैं। आपको उदाहरण नंबर पंद्रह कह रहा है कि integration of three sine phi minus two upon cos phi upon में three sine phi minus two into cos phi upon में five minus cos square phi minus four sine phi d phi का मान ज्ञात करो या कीजिए। तो कुछ ये सवाल आपको दे रखा है, तो इसको करते हैं। पहली बात तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या कर देना है, यहाँ पर ये कॉस स्क्वायर फाई है तो इसको साइन स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं कि कॉस स्क्वायर फाई की जगह रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं भाई, कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है, one minus sine square theta. ये आपको पता है क्यों, क्योंकि भाई sine square theta minus cos square theta one, तो sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो कॉस स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, one minus sine square theta. ठीक है, तो ये वैल्यू यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। तो integration of three sine phi minus का two and cos phi upon में फाइव माइनस, यहाँ पर कितना रख रहे हैं, one minus sine square phi minus का four sine phi and d phi. ठीक है, तो यहां से आपको कितना मिल जाएगा, integration of three sine phi minus का टू एंड कॉस फाई, और यहां पर आप कर रहे हैं फाइव माइनस का वन प्लस का माइनस माइनस प्लस हो जाएगा साइन स्क्वायर फाइव माइनस का four sine phi and d phi. ठीक है, तो पांच में से एक गया बचा चार, तो यहां से आपने ले लिया कि three sine phi minus two and cos phi upon में ये हो जाएगा भाई फोर, और कितना ले लिया, ये हो गया four plus sine square phi, ठीक है, माइनस का four sine phi and d phi. अब यहां पर क्या कर रहे हैं कि साइन फाई को आप कुछ मान लीजिए, ठीक है, तो यहां पर माना माना साइन फाई बराबर टी, तो साइन फाई बराबर टी आ रहा है तो इसका अवकलन कितना होगा भाई, cos phi and d phi बराबर डी टी। तो अब ये वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, integration of three t minus का टू अपॉन में फोर प्लस ये हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस का four t and d t. ठीक है, तो अब ये कितना बन जाएगा अगर मैं बात करूं तो ये फॉर्मूला आपका y minus t sorry t minus two का होल स्क्वायर बन रहा है, ठीक ना, integration of three t minus का टू अपॉन में टी स्क्वायर, ठीक है, कितना ले रहे हैं, टी का होल स्क्वायर एंड प्लस का टू स्क्वायर माइनस दो गुणे दो गुणे टी, ठीक है, एंड डी टी। तो यहां से आपका t minus t minus two का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। So three t minus two upon t minus two का ये होल स्क्वायर हो गया एंड डी टी। अब यहां पर आप सिंपली इसको t minus two का होल स्क्वायर है और इसको हम आंशिक भिन्नों के रूप में कन्वर्ट करते हुए करते हैं आगे, ठीक है। तो यहां से क्या हो जाएगा, अगर मैं बात करूं तो यहां से आप ले रहे हैं three t minus two upon t minus two का होल स्क्वायर। तो इसको कैसे लिखना है भाई, ये निकल के आएगा a upon t minus two, चूंकि होल स्क्वायर है तो एक बार टी माइनस टू प्लस एक बार b b upon t minus two का होल स्क्वायर इस रूप में लेंगे, ठीक है। तो यहां से कितना निकल के आएगा, three t minus two upon t minus two का होल स्क्वायर बराबर, यहाँ लासा आएगा भाई टी माइनस टू के होल स्क्वायर का, तो ए के साथ जाएगा t minus two and plus का बी, बी तो सिंगल ही रहेगा क्योंकि बी के साथ अपॉन में टी माइनस टू का होल स्क्वायर तो पूरा पूरा है। अब ये टी माइनस टू का होल स्क्वायर कैंसिल कर रहे हैं आप यहाँ से, तो यहाँ से कितना ले रहे हैं थ्री टी माइनस टू बराबर a t minus two plus b, ठीक है। So we get three t minus two बराबर a t minus two a plus का बी, ठीक है। तो यहां से आप तुलना कर देंगे, तुलना करने पर, तो अगर हम तुलना कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, तुलना कर रहे हैं तो ए टी, यहाँ पर देखिए ये जो ए टी की तुलना होगी वो थ्री टी से करेंगे, है ना। तो यहां से आपने क्या किया कि ए का मान निकाल लिया थ्री, ठीक है, और अब अचर पद के लिए रखना है तो अचर पद का जो सिस्टम है minus two a plus b ये बराबर हो जाएगा माइनस टू के। तो यहां से आप कर रहे हैं माइनस टू ए और minus two a plus b बराबर माइनस का टू, तो माइनस टू इंटू का थ्री प्लस बी बराबर माइनस टू एंड माइनस का सिक्स प्लस बी बराबर minus two, so we get b बराबर माइनस टू प्लस सिक्स, और यहां से आपको b का मान मिल गया चार, a का मान आ गया तीन एंड b का मान आ गया चार सिंपली। अब रख देंगे तो आपके पास वैल्यू क्या थी, अगर मैं बात करूं तो ये था three t minus two, three t minus two upon t minus two का होल स्क्वायर। तो a की वैल्यू आपको रखनी है कितनी, तीन, तो ये हो रहा था three upon t minus two plus b का मान चार रखना तो four upon t minus two का होल स्क्वायर, कुछ इस तरीके से, ठीक है।
तो अब इसके लिए हल करते हैं और यहाँ t minus two को आप कुछ मान लेंगे। अगर मैं बात करूँ तो t minus two को हम आ, कुछ मान लेते हैं, x y z u मान लेते हैं, ठीक है, और इसको हल कर लेते हैं। बेसिकली अगर मैं करूँ डायरेक्ट तो डायरेक्ट भी घात के रूप में यहाँ से आपका सवाल हल हो जाएगा, ठीक है। तो Integration करना है तो Integration के लिए ले लेते हैं पहले। तो Integration of three t minus का two upon t minus two का whole square and d t बराबर तीन को बाहर निकाल रहे हैं, integration of t minus two d t plus का four integration of one upon t minus two का whole square and d t, ठीक है। तो ये वाला सिस्टम तो हो जाएगा सीधा सीधा लॉग, ठीक है, log t minus two plus four. अब यहां पर भी आप डायरेक्ट कर लेंगे, क्या करेंगे, t minus two की पावर हो रहा माइनस का टू एंड डी टी। तो t के साथ कुछ और चीज नहीं है, सिर्फ सिंगल है, तो घात के रूप में आप हल कर रहे हैं और घात में क्या होता है, एक जोड़ देते हैं और जो घात बनती है उसी को हर में लिख लेते हैं। तो three log t minus two plus four into में, अब घात माइनस दो है, माइनस दो में एक जोड़ोगे तो बनेगा भाई t की पावर, t की पावर t minus two की पावर माइनस वन अपॉन में माइनस वन एंड प्लस का c, कुल मिलाकर इतना। तो ये बन रहा भाई three log t minus two minus का four and t minus two की पावर माइनस वन है, तो अपॉन में t minus two कर सकते हैं यहाँ पर, वन अपॉन में t minus two plus का c, ठीक है, इतना। और t के स्थान पे आपको कितना रखना था, ये माना था अपन ने साइन फाइव, तो यहां से आंसर आ जाएगा भाई, कुल मिलाकर आंसर ये हो जाएगा आपका three log and sine five minus का टू माइनस का four upon sine five minus का टू प्लस का सी, ठीक है, कुछ इस तरीके से आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आप यहां पर अगर गौर करेंगे, मेरी बात को समझिएगा, ये तो पूरा आंसर हो गया, ये देख लीजिएगा सवाल कुछ नहीं है सवाल में, ठीक है। अगर यहां पर अगर आप गौर करें इस जगह पर, मैं मेरी बात समझिएगा, इस जगह पर अगर आप यहां पर देखिए t minus two का होल स्क्वायर हो रहा है, अब इस जगह पर अगर आप t minus two का होल स्क्वायर ना रखकर टू माइनस टी का होल स्क्वायर करें तो भी चीजें अंतर, तो भी चीजें बदल जाएंगी, ठीक है, लेकिन चीज वही रहेगी, समझना। आंसर आपका थोड़ा सा अलग आएगा अगर t minus two का होल स्क्वायर किया जाए टू माइनस टी का, चूंकि आपको पता है कि a minus B का होल स्क्वायर बराबर होता है b minus ए के होल स्क्वायर से, ठीक है ना। तो अगर आप टू माइनस टी का होल स्क्वायर करते हैं तो वहां से भी आपको कुछ आंसर तो आपका अलग आएगा, लेकिन जो फंक्शन होगा वो आपका सही रहेगा। समझिए, जैसे अगर मैं इसी सवाल को सेकंड मेथड से लगाता हूं और यहां पर जो है एक और तरीके से मैं लगाता हूं, यहां पर टू माइनस टी का होल स्क्वायर अगर लेके चलता हूं तो क्या सिस्टम बनता है, ठीक है, तो उस रूप में भी आप देख सकते हैं, ठीक है। उदाहरण नंबर अपना पंद्रह था, इसी को मैं एक सेकंड मेथड से लगाता हूं, सेकंड मेथड, ठीक है, बात को समझिएगा मेरी। और ये सेकंड मेथड हो जाएगा। आपका सवाल दिया था integration of three sine phi and minus two और ये था भाई कॉस फाई अपॉन में five minus cos square phi. जरूरी नहीं है आप आंशिक भिन्नों से ही करें सवाल को, ठीक है, लेकिन यहां पर जो कॉस स्क्वायर फाई है इस जगह, इसको तो आपको कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको करता हूं तो ये होगा भाई थ्री साइन फाई माइनस का two and cos square phi और अपॉन में फाइव। अब देखिए माइनस है और कॉस स्क्वायर फाई की जगह one minus sine square phi आएगा, तो माइनस का गुणा करने पर बनेगा माइनस का वन प्लस का sine square phi and minus का four sine phi and d phi, कुल मिलाकर इतना, ठीक है। तो यहां से आप ले रहे हैं Integration ऑफ इस चीज को, integration of three sine phi minus two and cos phi और अपॉन में इसको इस प्रकार से ले रहे हैं कि साइन स्क्वायर फाई और कितना ले लिया, प्लस का चार माइनस का four sine phi and d phi, ठीक है। जरा समझिएगा, एक और तरीके से आप इस सवाल को लगा रहे हैं कि थ्री साइन फाई माइनस का टू कॉस फाई अपॉन में इसको लिख सकते हैं आप साइन फाई माइनस टू का होल स्क्वायर, बिल्कुल, एंड डी फाई। अब यहाँ साइन फाई माइनस टू को आप तो इस टू इसको मान के चलेंगे, ठीक है, साइन फाई माइनस टू इसको मान लीजिए आप कुछ, ठीक है। तो यहां से आपने क्या कहा कि माना साइन फाई माइनस टू बराबर टी, तो ये साइन फाई माइनस टू बराबर टी कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा कॉस फाई डी फाई बराबर का डी टी, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आप पुट कर देंगे तो यहां से कितना मिलेगा, अच्छा यहां से अगर मैं साइन फाई की वैल्यू निकालूं, साइन फाई बराबर कितना निकल के आएगा, साइन फाई बराबर निकल के आएगा टी प्लस टू, ठीक है। तो ये वैल्यू रखनी है यहाँ पर, integration three and t plus two minus का two and cos phi d phi हो जाएगा ये डी टी अपॉन में टी का स्क्वायर, ठीक है। तो कितना हो रहा है three t plus six minus two and d t upon में टी स्क्वायर, ठीक है। सो कितना मिल रहा है ये थ्री टी प्लस का फोर अपॉन का t square and d t. अब आपको पता है कि टी स्क्वायर का आपको भाग दे देना है, तो ये रहा है three t square, three t square नहीं, थ्री टी अपॉन में टी स्क्वायर अपॉन में t square plus four upon t square and d t. तो इस तरीके से आप, जरूरी नहीं कि आपको आंशिक भिन्न ही करनी पड़ी, आप इस तरीके से भी सवाल को देख रहे थे। तो यहां से आपको कितना मिल जाएगा, तीन बाहर आएगा, ये बचेगा one upon t and d t plus four बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा टी की पावर माइनस का टू एंड डी टी।
तो ये ले रहे हैं आप three and log t plus का फोर एंड टी की power minus one upon minus one and plus का सी। तो ये कितना हो रहा था, अच्छा टी के स्थान पे आपने मान लिया था, टी के स्थान पे माना था साइन फाइव माइनस का टू, ठीक है, साइन फाइव माइनस का टू, ये चीज मानी थी। तो यहाँ पर अगर रख दें तो ये हो रहा भाई three log sine five minus का टू और ये जो निकल के आएगा माइनस, ठीक है। अब यहाँ पर ये सिस्टम आपका बन के आ रहा है माइनस का, ठीक है ना, कहीं कोई गलती तो ही नहीं थी अपनी, ठीक है, सही चीज है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इतना सिस्टम हो रहा था इस हिसाब से कि three sine three log sine five minus two, यहाँ माइनस का four sine five minus two plus c, ये कुछ इतना आ रहा था। और यहाँ पर यहाँ हो रहा है three log sine five minus two और माइनस का इतना ही आ रहा था ना आंसर, हाँ भाई ये आंसर भी, हाँ बिल्कुल सेम आंसर आ रहा था। देखो आंसर यहाँ पर मैंने सेकंड मेथड के तौर पर आंसर भी इतना ही आ रहा था, ठीक है, यही आंसर आ रहा था, ठीक है, यही आंसर नीचे अपना मिल रहा है। तो मैंने आपको सेकंड मेथड के तौर पर यह बताया कि आंशिक भिन्न यहाँ करने की कोई जरूरत नहीं रही, ठीक है। अब देख पा रहे हैं आंशिक भिन्न करने की आपको जरूरत नहीं रही। इस तरीके से दोनों चीजों को आप समझ लीजिएगा, जो भी जैसा आपका समझ में है कि सिस्टम इस प्रकार से बन जाएगा sine five minus two plus c, ठीक है, यानी यहाँ पर कितना माइनस टी था तो वन अपॉन टी हो गया, वन अपॉन टी हो गया, माइनस हो गया, तो ये कितना निकल गया three log sine five minus two minus का four upon sine five minus two plus का सी, तो ये भाई इतना आंसर हो जाएगा, ठीक है। और जैसे मैंने यहां पर आपसे कहा कि आप अगर इसको सिस्टम को बदल के भी देखेंगे, इस इस चीज को आप टू माइनस साइन फाइव का होल स्क्वायर करके देखेंगे तो कितना आ रहा है, तो इसमें आप थोड़ा करके देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी का मैंने दो मेथड आपको बता दिए, एक तो आपको शुरुआत में बताया मैंने आंशिक भिन्नों द्वारा कैसे करना है, ठीक है, दोनों ही सवाल आप देख सकते हैं। ये वाला जो सिस्टम था ये आंशिक भिन्नों से कैसे किया उदाहरण नंबर पंद्रह में, ठीक है, और उदाहरण नंबर पंद्रह आप बहुत ध्यानपूर्वक देख सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। देखिए मैं बड़े आराम आराम से आपको बताते चल रहा हूँ, यहाँ पर इस तरीके से देख लीजिए, आंशिक भिन्नों से मैंने कर दिया इसको, ठीक है, ये सिस्टम आपका आंशिक भिन्न से यहां से हो गया। और दूसरा जो मेथड मैंने बता दिया वो दूसरा मेथड आपका बिना आंशिक भिन्नों से भी बता दिया, ठीक है। तो उसमें आपको direct sine five minus two के लिए आप टी मान के चलेंगे और सवाल को हल कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। तो अब आप यहां पर देख लीजिएगा कौन सा आपको सवाल बेहतर लग रहा है, कौन सा सोल्यूशन आपको सही लग रहा है, ठीक है। अच्छे से समझ लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उदाहरण नंबर 16 की बात करते हैं। आपको इस प्रकार से दिया है सवाल कि integration of x square plus x plus one upon x plus two and x square plus one d x का मान ज्ञात कीजिए। तो कुछ ये सवाल आपको दिया है, ठीक है। तो integration of x square plus x plus one upon x plus two and x square plus one d x, ठीक है।
तो यहाँ से अब इसको आंशिक भिन्नों में अगर आप तोड़ते हैं, x square plus x plus one upon x plus two and x square plus one, ठीक है। तो ये निकल के आएगा a upon x plus two, ठीक है, प्लस, अच्छा यहाँ पर गौर कीजिए यहाँ एक्स स्क्वायर दिया है, तो अब एक्स स्क्वायर के हिसाब से जो सिस्टम आपका बनेगा, एक्स स्क्वायर के हिसाब से सिस्टम आप क्या बनाएंगे, बी एक्स प्लस की सी के रूप में, है ना, बी एक्स प्लस सी वाला सिस्टम बनाएंगे, तो b x plus c upon में एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब आपको पता है, देखो मैं यहां से डायरेक्ट करने वाला हूं कैंची गुणा के रूप में, ठीक है, जैसे मैंने आपसे कह रखा है कि x square plus x plus one बराबर, अब आपको ये चीज पता है कि ये x square plus x square plus one का गुणा ए के साथ एंड एक्स प्लस टू का गुणा बी एक्स प्लस सी के साथ आप कर देंगे, ठीक है। तो यही चीज मैं डायरेक्ट कर रहा हूं इस चीज को, तो ए का गुणा एक्स स्क्वायर प्लस वन के साथ एंड ये बी एक्स प्लस सी के साथ आप ले रहे हैं एक्स प्लस टू को। तो यहां पर एक चीज करना चाहो तो ए का मान डायरेक्ट निकाल सकते हैं कि माना बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो, लेकिन बाद में आपको तुलना करके तो निकालना पड़ेगा, समझना मेरी बात, कि अगर आपने बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो ले लिया तो यहां से आपका ए का मान डायरेक्ट निकल आएगा, लेकिन बाद में आगे आगे जाके आपको तुलना तो करनी ही पड़ेगी, जैसे मैंने ट्रिक वाले सिस्टम बताया था आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या कर दो, माना माना एक्स प्लस टू बराबर जीरो, माना एक्स प्लस टू बराबर जीरो, यानी एक्स की वैल्यू आप कितनी रख रहे हैं, माइनस का टू। तो अब ये वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पर देखिए x square plus x plus one, यहाँ पर आप रख रहे हैं एक्स की value minus two, then x plus two का मान अगर आपने यहाँ रखा जीरो, यहाँ पर अगर आपने एक्स का मान जीरो रखा तो ये जो पूरा सिस्टम है b x plus c into में एक्स प्लस टू, ये पूरा सिस्टम आपका जीरो बन जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर हो रहा है माइनस टू स्क्वायर प्लस में माइनस टू प्लस वन बराबर ए, एंड ये ले रहे हैं minus two square plus one, और ये हो रहा four minus two plus one बराबर ए एंड फोर प्लस वन, तो यहां से आएगा टू प्लस वन बराबर ए इंटू फाइव, सो ए बराबर कितना मिलेगा तीन बटे पांच, ए का मान तीन बटे पांच जल्दी से आ गया, लेकिन अभी आपको इसको हल तो आगे करना ही पड़ेगा। X square plus x plus one बराबर ये था a and x square plus one plus b x plus c, ठीक है, ये है भाई b x b x plus c and x plus two, ठीक है। अब आपको यहाँ गुणा तो करना ही पड़ेगा क्योंकि आपको बी और सी का मान भी चाहिए है। तो यहां से निकाल रहे हैं आप a x square plus a plus b x square plus two b x plus c x plus two c. तो एक्स स्क्वायर के लिए सिस्टम बनेगा a plus b x square, x वाला सिस्टम आप बना रहे हैं कितना, ये बना रहे हैं यहां से two b plus c x, और अचर पद वाला बना रहे हैं a plus two c and ये हो रहा भाई x square plus x plus one. अब यहां आप क्या कर रहे हैं तुलना करने पर, ठीक है, सो आप कर रहे हैं तुलना करने पर। अब अगर आप तुलना कर रहे हैं यानी a प्लस बी बराबर ले रहे हैं आप वन, तो a का मान कितना तीन बटे पांच, तो रख दीजिए यहाँ पर, यहाँ पर एक्स स्क्वायर के लिए a प्लस बी और यहाँ पर एक्स स्क्वायर के हिसाब से वन, a का मान तीन बटे पांच रखा, b बराबर वन, तो ये b का मान कितना जाएगा one minus three upon five, लासा आएगा पांच का, तो यहाँ आप कर रहे हैं फाइव माइनस थ्री, ठीक है। सो b का मान मिल गया टू अपॉन फाइव, ठीक है। और यहाँ पर ये x के हिसाब से टू बी प्लस सी को यहाँ पर कर देंगे तुलना, तो ये टू बी प्लस सी के लिए तुलना कर रहे हैं, ठीक है। टू बी प्लस सी बराबर वन एंड बी की वैल्यू आपने निकाली two upon five, two and two upon five plus C बराबर one, so four upon five plus C बराबर वन एंड सी बराबर one minus four upon five and C बराबर हो गया समय फाइव, तो ये हो गया फाइव माइनस फोर, तो यहाँ से सी की वैल्यू मिल गई आपको वन अपॉन फाइव। इस तरीके से देखो वहां पर अगर आप ये छोटी मोटी ट्रिक आप इस्तेमाल कर देते हैं, जैसे x प्लस टू बराबर आपने यहाँ पर रख दिया था जीरो, ठीक है, x plus x plus two रख रहे थे आप, x प्लस टू बराबर जीरो ये रख रहे थे बेसिकली यहाँ पर, ठीक है। तो कहने का मतलब इससे क्या हुआ, अब इससे आपका a का मान आ गया, a का मान निकालने के बाद आपको b और c का मान निकालने में ज्यादा कोई परेशानी नहीं हुई, इस बात को समझिएगा। नहीं तो आ तो वैसे भी आता अगर आप पहले यहाँ पर क्या करते कि a प्लस बी को आप वन के बराबर करते, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ वन है, फिर टू बी प्लस सी को यहाँ पर आप वन के हिसाब से करते and a plus two C को आप इस वन के हिसाब से करते, फिर इन तीन समीकरण को हल करते तो वहां से भी आ जाता, कोई दिक्कत नहीं रहती। तो यहाँ से आपने ए बी सी के मान निकाल लिए एंड ये सिस्टम था आपके पास x square plus x plus one upon x plus two and x square plus one. तो ए का मान कितना निकाला आपने, ए का मान निकाला थ्री अपॉन फाइव, तो ये हो गया भाई three upon five one upon x plus two and b का मान आपने निकाला है टू अपॉन फाइव, तो बी एक्स प्लस सी था, तो two upon five x plus one upon five upon में एक्स स्क्वायर प्लस वन, इतना आप आ, ले रहे हैं। तो यहां पर पहले तो लासा ले लेंगे, ठीक है। तो ये सिस्टम अभी पूरा आपका हल नहीं है कि थ्री अपॉन फाइव अपॉन में one plus one upon x plus two, three upon five into में one upon x plus two, ठीक है ना। देन यहाँ पर लासा आएगा फाइव का और ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वन और अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो फाइव को अपॉन में ले लेंगे, थ्री अपॉन फाइव इंटू में one upon x plus two plus यहाँ पर कर लीजिए one upon five and two x plus one upon x square plus one. अब यहाँ पर आपको सिंपली समाकलन कर देना और ध्यान रखिए एक्स स्क्वायर प्लस वन है तो क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस वन को आप टी लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो या फिर एक काम कीजिए कि एक्स स्क्वायर प्लस वन को आप अलग अलग कर लीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस वन को हम भाग दे देते हैं अलग अलग, ठीक है। कहने का मेरा मतलब है एक्स स्क्वायर प्लस वन का टू एक्स में और एक में आप अलग अलग भाग दे दीजिए। तो यहां से आप सिस्टम बना रहे हैं कि थ्री अपॉन फाइव इंटू में one upon x plus two plus में वन अपॉन फाइव इंटू का two x upon x square plus one और plus one upon five into one upon x square plus one. अब इस चीज का आप डायरेक्ट Integration निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, अगर मैं बात करूं तो था x square plus x plus one, x square plus x plus one upon x plus two and x square plus one d x, इतना था Integration. तो यहां से आप कर रहे थे कितना हो रहा था, three upon five integration of one upon x plus two d x plus one upon five integration of two x upon x square plus one d x plus one upon five integration of one upon x square plus one d x, ठीक है। अब देखो ये चीज आपको पता है कि ये तो आपका सीधा सीधा लॉग वाला सिस्टम जाएगा, one upon x plus two log वाला सिस्टम जाएगा, एंड ये integration of two x upon x square plus one ये कैसा सिस्टम जाएगा, तो मैंने आपको ये फॉर्मूला बता रखा है कि यदि जो अंश है, अंश हर का अगर अवकलन हो जाए, ठीक है, अंश जो है हर का अवकलन हो जाए तो ये सिस्टम क्या बन जाता है, लॉग हर के रूप में बन जाता है। तो देख लो जो अंश है, अंश वह हर का अवकलन है, बिल्कुल है, या फिर आप क्या करेंगे इस एक्स स्क्वायर प्लस वन को आप टी मान के करेंगे तो वहां से भी आ जाएगा। और इसके लिए जो तीसरा सिस्टम दे रहा है ये तो आपका टेन इनवर्स का फॉर्मूला लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है टेन इनवर्स टी के लिए, है ना। तो आप कैसे भी सोच सकते हैं। ये दूसरे वाले को समझ गए, अगर अंश जो है हर का अवकलन है तो समाकलन क्या हो जाता है, लॉग इंटू हर हो जाता है कि नहीं, हाँ ये हो जाता है। तो चाहो तो ऐसे कर लो, चाहो तो मैं आपको प्रतिस्थापन से अगर समझाना चाहूँ, मैं पहले डायरेक्ट कर देता हूँ फिर इस सिस्टम को, ये वाला जो दूसरा वाला सिस्टम है इसको अलग से मैं आपको हल करके बता देता हूँ, ठीक है। तो यहां से सिस्टम निकलेगा three upon five log x plus two plus one upon five log x square plus one plus one upon five and tan inverse x plus c, तो ये हो जाएगा भाई आंसर, ठीक है। और अगर मैं इस दूसरे वाले सिस्टम की बात करूं कि अगर मैं इस दूसरे वाले सिस्टम को अलग से हल करने की कोशिश करता हूं तो आपको पता होना चाहिए कि ये two x upon x square plus one and d x. तो मैंने आपसे क्या कहा कि ये आपने माना माना एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर टी, तो यहां से क्या मिलेगा भाई टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी। तो यहां से क्या हो रहा है integration two x d x की जगह आएगा डी टी, अपॉन में ये जाएगा टी, तो कितना हो जाएगा भाई लॉग टी, यानी लॉग टी यानी कि लॉग टी के स्थान पे एक्स स्क्वायर प्लस वन। इसका मतलब क्या भाई, जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया कि Integration हर का अवकलन, ठीक है, हर का अवकलन जो कि अंश में है बटे हर एन डी एक्स, तो ये मिल जाता है आपको लॉग हर, ठीक है, इतना मिल जाता है। तो ये उदाहरण नंबर 16 हो गया। Exercise 7.5 का जो आपका कॉन्सेप्ट आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन था वो हो गया, एंड आपके मैंने एग्जाम्पल समझा दिए। अब यहाँ पर आगे हम बात करेंगे Exercise 7.5 की, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है, आशा है, होप है यह वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और कोई भी समस्या नहीं रही होगी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी वीडियो अगर आता है आप बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट करे रहेंगे तो कोई भी वीडियो आने पर उसका नोटिफिकेशन, उसका अपडेट आपको तुरंत के तुरंत मिल जाएगा और आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। इस बात को ध्यान रखिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छा लग जाता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। कमेंट्स करके ये बताइए कि आपको ये जो कोर्स मिलते हैं ये आपके लिए कितने ज्यादा यूजफुल साबित होते हैं। इसके अलावा यदि आप डायरेक्ट मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो XPclasses का खुद का ऐप उपस्थित है प्ले स्टोर में, जाइए वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो लाइव क्लासेस के लिए हमारे ऐप को डाउनलोड जरूर कीजिए, वहां पर आपको फ्री पीडीएफ सॉल्यूशन, नोट्स और डाउट क्लियरेंस कराए जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो मिनिमम प्राइस पर और मिनिमम फीस पर आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम से मिनिमम आपकी फीस रहती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं और साथ ही यदि आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के हैंडल को फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो भी कर सकते हैं, जैसे कि Facebook, Telegram, Twitter and Instagram. यहाँ पर आप हमसे पर्सनल बात भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सभी के। एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।